नमस्कार, मैं पूजा शर्मा Indian Film History से आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने वाले हैं 25 फरवरी 2020 को रिलीज़ की गई Anubhav Sinha की एक ऐसी ताबड़तोड़ कहानी की जिसने खूब वाहवाही पाई, जिसका नाम है Thappad. इसकी कास्ट में Taapsee Pannu यानी अमृता सबरवाल, जो Pavail Gulati यानी विक्रम सबरवाल की बीवी का किरदार निभा रही हैं। इसके साथ ही कुमुद मिश्रा उर्फ सचिन संधू और रत्ना पाठक उर्फ संध्या संधू, जो फिल्म में Taapsee Pannu के माँ-बाप का किरदार निभाते नजर आ रहे हैं। मूवी की कास्ट में तो काफ़ी लोग हैं, लेकिन ये है मूवी के कुछ ऐसे किरदार जो लीड कास्ट में आते हैं। तो दोस्तों, मूवी में अमृता एक ऐसी लेडी थी जो अपना सब कुछ छोड़कर, अपने सपने छोड़कर खुशी-खुशी अपनी फैमिली के लिए एक परफेक्ट हाउसवाइफ होती है, जो अपने पति को सपोर्ट भी करती है और उसकी फैमिली का ख्याल भी रखती है। अमृता का हस्बैंड विक्रम अपने प्रमोशन से पहले की प्रेजेंटेशन की तैयारी कर रहा होता है, जिस प्रमोशन से उसके ऑफिस वाले विक्रम को लंदन भेजने वाले थे। विक्रम को प्रमोशन मिल जाता है और वो उसकी खुशी में एक पार्टी रखता है। पार्टी में सब अच्छा चल रहा होता है, सब खुश होते हैं, डांस हो रहा होता है, लेकिन अचानक से विक्रम के बॉस का फ़ोन आता है, जो उसको फ़ोन पर बताते हैं कि प्रमोशन में चेंजेस कर दिए हैं और उसकी पोस्ट किसी और को दे दी है। विक्रम फिर वहाँ से जाता है ऑफिस के उस बंदे के पास जिसकी वजह से विक्रम को लगता है कि ये सब उसका किया धरा है। उनकी आपस में इतनी बहस चल रही होती है कि अमृता विक्रम को समझाने आती है, उसके वहाँ से लेकर जाने की कोशिश करती है, लेकिन विक्रम अचानक से अमृता को Thappad मार देता है, जिससे सारे लोग शौक हो जाते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। यहाँ से शुरुआत होती है कहानी के टाइटल Thappad की। अमृता अपने रोज़मर्रा के काम करती है, लेकिन उसका स्वभाव बहुत शांत हो जाता है। वो किसी से बात तक नहीं करती, बस शांत रहकर अपना काम करती रहती है। अमृता की मदर इन लॉ उसको समझाने की कोशिश करती हैं कि वो ये सब भूल जाए और अब ठीक हो जाए। अमृता वहाँ पर भी कुछ ना कहे चले जाती है और वहाँ से भी शांत रहती है। फिर दो दिन बाद अमृता का ऐसा बिहेवियर देखकर विक्रम अमृता से माफ़ी मांगने की बजाय उससे अपने Thappad की जस्टिफिकेशन देता है कि उससे गुस्से में हो गया। उसकी बातों से साफ लगता है कि उसको अपनी गलती नहीं दिख रही, उसको हालात की गलती लग रही है। अमृता तब भी विक्रम को कुछ नहीं कहती और वहाँ से चली जाती है। कुछ टाइम बाद अमृता अपने पापा को फ़ोन करती है क्योंकि अमृता की टेंशन लेकर उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है।
फ़ोन पर उसके पापा उसको समझाते हैं कि अमृता टेंशन ना ले और जल्दी मिलने आए। अमृता उनका तो हौसला बढ़ा देती है, लेकिन उसका कॉन्फिडेंस बिल्कुल टूट जाता है। अगले दिन विक्रम अमृता को डिनर पर लेकर जाता है, लेकिन वहाँ पर भी अमृता शांत रहती है। इस वजह से विक्रम और अमृता वापस घर चले जाते हैं। अगले दिन सुबह उठकर अमृता विक्रम से अपने पापा के घर जाने को कहती है। विक्रम उसको बोलता है कि अभी वो जिस सिचुएशन में है अमृता को सपोर्ट करना चाहिए और वो ऐसे नहीं जा सकती, लेकिन आखिर में विक्रम अमृता को जाने देता है और उसको छोड़ कर आता है। अमृता कुछ दिन अपने माँ बाप के साथ वक्त गुजारती है। दूसरी ओर विक्रम अमृता के बिना ना ढंग से खा पाता है ना कुछ समझ पाता है, क्योंकि उसको आदत थी कि सब कुछ उसको अमृता ही ला कर दे, इसलिए वो कुछ दिनों में अमृता को लेने उसके घर चले जाता है। जब विक्रम उनके घर पहुंचता है तो अमृता के पापा विक्रम से वही उस Thappad की जस्टिफिकेशन मांग रहे होते हैं। तुरंत अमृता की मम्मी उन्हें रोक देती हैं। फिर विक्रम अमृता को कहता है कि घर चले, लेकिन अमृता मना कर देती है। वहाँ फिर से विक्रम अपने उस दिन के Thappad को जस्टिफाई कर रहा होता है, लेकिन एक बार भी ये नहीं कहता कि उसकी गलती है, वो उसको माफ़ कर दे। उसकी जगह वो ये बोलता है कि ऐसी छोटी-छोटी बात पर लड़कियाँ नहीं जाती और अमृता ही गलत है, ये बोलकर वहाँ से गुस्से में चले जाता है। फिर अगले दिन अमृता की सिस्टर इन लॉ अमृता को अपनी एक लॉयर फ्रेंड नेत्रा के पास लेकर जाती है, क्योंकि अमृता के पास विक्रम के द्वारा एक नोटिस आता है घर वापस ले जाने के लिए, लेकिन अमृता नहीं जाना चाहती थी। लॉयर अमृता को कहती है कि एक Thappad ही तो था, लेकिन अमृता उस लॉयर को समझाती है कि Thappad जस्ट अ Slap नहीं था, उसकी वजह से वो खुद अपनी रिस्पेक्ट नहीं कर पा रही और उसकी सेल्फ एस्टीम इतनी हार्म हो चुकी है कि वो खुद से नज़रें तक नहीं मिला पा रही। वहाँ लॉयर अमृता को एक सजेशन देती है कि वो विक्रम को डाइवोर्स दे दे। तब अमृता डिसाइड करती है कि वो विक्रम को डाइवोर्स देना चाहती है। विक्रम के पास जब डाइवोर्स का नोटिस जाता है, उसकी मेल ईगो इतनी हार्म हो जाती है कि वो उल्टा अमृता पर झूठे इल्ज़ाम लगाकर केस कर देता है कि वो प्रॉपर्टी चाहती है और उसके घर वालों को भी तंग करती थी। लेकिन नेत्रा जो औरतों के हक के लिए लड़ती है, वो इतनी अच्छी लॉयर रह चुकी थी कि इस सब से अमृता को बाहर निकालना उसके बाएं हाथ का खेल था। कुछ दिनों बाद पता चलता है कि अमृता प्रेग्नेंट है। विक्रम ये सुनकर बहुत खुश होता है। उसको ये भी लगता है कि अब अमृता डिवोर्स नहीं लेगी। वो अमृता के पास जाता है, खुशी से उसको गले लगाता है, लेकिन वो देखता है कि अमृता का विक्रम को लेकर अभी भी वही बिहेवियर है। फिर वो अमृता को कहता है कि मेरे लिए ना सही, इस बच्चे के लिए ही ये सब ख़त्म कर दे, लेकिन अमृता अपने डिसीजन पर अड़ी रहती है।
और वो विक्रम को केस वापस लेने से मना कर देती है। विक्रम के माँ बाप भी अमृता को समझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन अमृता नहीं मानती और उन्हें भी समझा देती है, जिस वजह से विक्रम के पेरेंट्स को लगता है कि अमृता जो कर रही है सही कर रही है। दूसरी तरफ विक्रम को अपना प्रमोशन वापस मिल जाता है। डाइवोर्स वाले दिन भी विक्रम अमृता को समझाने की कोशिश करता है कि उसको उसका प्रमोशन वापस मिल गया है तो विक्रम, अमृता और उनका बच्चा लंदन सेटल हो जाएंगे। वो अभी भी ये सब यहीं ख़त्म कर दे, लेकिन अमृता ऐसा नहीं करती और डाइवोर्स ले लेती है, जिससे एक नई मिसाल कायम होती है कि जस्ट अ Slap, लेकिन नहीं मार सकता। Thappad मूवी को आप अमेज़न प्राइम पर देख सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और नई-नई कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल Indian Film History को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।